मुमताज के करियर को टॉप पर ले जाने का पूरा श्रेय राजेश खन्ना को जाता है। मुमताज ने कहा था कि राजेश खन्ना जल्दी से किसी को अपना दोस्त नहीं बनाते थे। वो खुशकिस्मत थी कि राजेश खन्ना उन्हें अपना दोस्त मानते थे। राजेश खन्ना अक्सर उन्हें मोटी कहकर पुकारते थे। चूंकि करियर की शुरुआत में मुमताज ने दारा सिंह के साथ ढेर सारी स्टंट फिल्मों में काम किया था और स्टंट फिल्में बी ग्रेड फिल्में मानी जाती थी, तो उस जमाने के ए ग्रेड एक्टर्स उनके साथ काम नहीं करना चाहते थे। मुमताज को अपने दौर में सबसे ज्यादा फीस मिला करती थी। उनके रोल महज कुछ सेकंड्स के होते थे। वो चंद रोमांटिक सीन्स या फिर गानों में ही नजर आती थी, लेकिन फिर भी उन्हें इसके बदले ढाई लाख रुपए मिला करते थे। मुमताज के पति मयूर वाधवानी एक दफा किसी और महिला के चक्कर में पड़ गए थे। उस वक्त तक मुमताज की दोनों बेटियां जन्म ले चुकी थी। मुमताज जब अपनी उम्र के पचपनवें पड़ाव में पहुंची तो उन्हें पता चला कि उन्हें कैंसर ने अपना शिकार बना लिया है। लेकिन घबराने की बजाय मुमताज ने कैंसर के खिलाफ लड़ाई लड़ने का फैसला किया। अपने फैसले पर अटल रही मुमताज ने आखिरकार कैंसर को हरा ही दिया।